नमस्कार, मैं ashutosh kumar आ गया हूं फिर एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि वोटर आईडी का e voter card किस प्रकार से दोस्तों download कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको लास्ट तक बने रहना है, तब आपको पता चलेगा कि किस प्रकार से आप e voter card download कर सकते हैं। दोस्तों अभी तक आपने mr bihari चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो आपको रेड बटन दिख रहा होगा उसे दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा हमारे लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए। दोस्तों बात कर लेते हैं कि e voter card किस प्रकार से download करना है, तो चलिए देखते हैं किस प्रकार से इसे download कर सकते हैं। तो दोस्तों e voter card download करने के लिए सबसे पहले आपको आ जाना है find life job dot com पे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको आने के बाद यहाँ पे मैंने आपके लिए एक पोस्ट जो है सरकारी योजना में लिख दिया है। तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि e voter card download, digital voter card download, इससे आप जो है voter card यहाँ पे download कर सकते हैं e voter card. दोस्तों अगर आप कुछ दिन के बाद ये वीडियो अगर देख रहे हैं तो ये ई वोटर का जो लिंक है कुछ नीचे भी आ सकता है, या फिर डायरेक्टली लिंक जो इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्ट आप इस साइट पर विजिट कर सकते हैं। तो सिंपली दोस्तों इसे क्लिक करते हैं और यहाँ तो दोस्तों यहाँ पे जो है सारा चीज़ बताया गया है कि क्या-क्या प्रोसेस होने वाला है और डिजिटल voter card क्या है, किस प्रकार से download कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों कि download करने के लिए e voter card किस प्रकार से करना है, तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, ये पोस्ट में सारा लिखा गया है। तो सबसे पहले दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा, वहाँ पे जाने के बाद आपको एक अकाउंट क्रिएट करना है। क्रिएट करने के बाद आप उसमें फिर से लॉगिन कर लेना आईडी बनने के बाद। उसके बाद जो है आपको जो इपिक नंबर किस तरह निकालना होगा उसके लिए जो आपको रेफरेंस आईडी मिला होगा वो रेफरेंस आईडी आप डाल करके e voter card का एक ऑप्शन दिखेगा, वहाँ पे रेफरेंस आईडी डाल करके आप voter card download कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं किस प्रकार से हम लोग यहाँ पे download कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट लिंक में आपको यहाँ पे दिया गया है। तो सिंपली दोस्तों आपको जो है अगर आपका voter card अगर नहीं बना है तो आप यहाँ पर से रजिस्टर्ड पर क्लिक करके बना भी सकते हैं। और अगर यहाँ पर सिंपली दोस्तों आपको लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप लॉगिन बटन पे क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि download है ई पिक, तो इस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा तो जैसे कि मैंने बताया था कि आपको यहाँ पे एक अकाउंट क्रिएट करना होगा। अकाउंट करने क्रिएट करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे डोंट हैव अकाउंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे दोस्तों आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपको डाल करके यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। तो मेरा ऑलरेडी यहाँ पे अकाउंट क्रिएट है, तो यहाँ पे सिंपली मैं लॉगिन कर लेता हूँ। उसके बाद आगे का प्रोसेस कंटिन्यू रखता हूँ। लॉगिन करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो फिर से आपको ई इपिक download पे क्लिक कर देना। तो यहाँ पे आपको जो है दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आपके पास इपिक नंबर ऑलरेडी है तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, उसके बाद स्टेट डाल करके आपको सिंपली सर्च कर देना है। या फिर आपके पास रेफरेंस नंबर है तो यहाँ पे फॉर्म रेफरेंस नंबर पे आपको टिक मार्क करके यहाँ पे रेफरेंस नंबर और स्टेट डाल देना है, उसके बाद सर्च कर देना है। और दोस्तों एक जानकारी मैं और देना चाहता हूँ कि अगर आप नवंबर 2020 के बाद अगर आपका voter id card apply किए हैं, आपका बना है, तो ही यहाँ से आपका download होने वाला है। अगर नवंबर से पहले का आपका बना हुआ है तो यहाँ पे download नहीं होगा। तो दोस्तों सिंपली यही तरीका जो है होने वाला है इसका download करने का, इसी तरीका से ये download होगा। तो मेरा जो है नवंबर के पहले ही बन गया है, इस वजह से यहाँ पे मैं download करके नहीं दिखा सकता हूँ, लेकिन कुछ इसी तरह से इसका download होने वाला है। तो ठीक है दोस्तों, आप अपना अपना download कर लीजिए और बताइए अगर download नहीं होता है तो आप हमें बताइए कि download नहीं हो रहा है। अगर download हो रहा है तो आप हमें बताइए वो भी कि हाँ download हो रहा है, अगर आपका नवंबर 2020 के बाद का है तो। तो ठीक है दोस्तों, ये छोटी सी जानकारी बताइए कि कैसा लगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर और साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर दोस्तों कोई प्रॉब्लम होता है तो आप find life job dot com पर जा कर ये पोस्ट पे जो है आपको सारा डिटेल बताया गया है कि किस प्रकार से क्या होता है, ये, ये voter card किस प्रकार से download होता है। कोई प्रॉब्लम होता है तो यहाँ से आप प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। अगर और कोई प्रॉब्लम है तो हमें कमेंट भी कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।